नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। एक किशोर कुमार का सॉन्ग था, चिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए, सावन जो अगन लगाए उसे कौन बुझाए। पतझड़ जो बाग उजाड़े वो बाग बहार खिलाए, जो बाग बहार उजाड़े उसे कौन खिलाए। और इसमें कुछ पंक्तियां और थी और बड़ी दिलचस्प पंक्तियां हैं, वो भी सुन लीजिए। हमसे मत पूछो कैसे मंदिर टूटा सपनों का, लोगों की बात नहीं है, ये किस्सा है अपनों का। कोई दुश्मन ठेस लगाए तो मीत जिया बहलाए, मनमीत जो घाव लगाए उसे कौन मिटाए। और लास्ट का इसका एक अंतरा था, माना तूफान के आगे नहीं चलता जोर किसी का, मौजों का दोष नहीं है, ये दोष है और किसी का। मझधार में नैया डोले तो माझी पार लगाए, माझी जो नाव डुबोए उसे कौन बचाए। अक्षरशः अरविंद केजरीवाल और उनकी कुल मिलाकर के जो राजनीति है और जो कुल मिलाकर के अन्ना आंदोलन से जो सफर की शुरुआत हुई थी और वो जो अधोगति को अब प्राप्त हो रहा है, उस पर ये पंक्तियां बिल्कुल सटीक बैठती हैं। कहाँ तो कट्टर ईमानदार की एक छवि बना करके ये चल रहे थे और किस किस तरह की बातें नहीं करते थे। इन्होंने कहा था ना, जब वो 12-15 तथाकथित भ्रष्ट नेताओं के खिलाफ जंतर मंतर पर आमरण अनशन पर बैठ गए थे और लास्ट में जो है बड़े मरे गिरे से हालत में टूटे फूटे शब्दों में कह रहे थे कि ऐसा लगता है कि जैसे इस कुर्सी में ही सारा दोष है, ये कुर्सी ही जो है इसी में कुछ खोट है, जो आदमी इस पर जाकर के बदल जाता है।
आज किस स्तर पर पहुंच गए हैं अरविंद केजरीवाल। इस देश की जो संवैधानिक संस्थाएं हैं, केवल उन पर ही आरोप नहीं लगाए जा रहे हैं इनके द्वारा और इनके नेताओं के द्वारा। भारत के संविधान की शपथ तो इन्होंने ले ली, लेकिन संविधान का सम्मान करना भूल गए, कानून का सम्मान करना भूल गए। जो प्रमुख जांच एजेंसियां हैं उनकी छवि को भी तार तार करने पर आमादा हैं। ना ये कोर्ट कचहरियों को अब मानते हैं, वहां जाकर के भी लेक्चर देने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बावजूद के जज साहब ने कहा कि जो कुछ आप कहना चाहते हैं वो लिखित में दे दीजिए, लेकिन नहीं, मुझे 5 मिनट बोलना है। और उस 5 मिनट बोलने का एक ऐसी हवा बनाई गई थी कल शाम से कि जैसे पता नहीं कितना बड़ा विस्फोट करने वाले हैं, कितना बड़ा खुलासा करने वाले हैं। और जो सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम का मीडिया है वो भी इनके कोर्ट पहुंचने से पहले कुछ इसी तरह का माहौल बनाने में लगे हुए थे कि अरविंद केजरीवाल बड़ा खुलासा करने वाले हैं, और कुछ इस अंदाज में कि जैसे वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हों या जनसभा करने वाले हों या कोई बहुत बड़ा बम फोड़ने वाले हों रहस्यों का और शायद भ्रष्टाचार का या दूसरे। लेकिन वही खोदा पहाड़ और निकली चुइयां, और वो भी मरी हुई। अब कोई शरद रेड्डी, कोई अरबिंदो फार्मा कंपनी किन किन तारीखों में चुनावी बॉन्ड खरीद रही है और कौन पार्टी उनको किन तारीखों में इनकैश करा रही है, ये सब कुछ आपस में जोड़ करके जिस तरह का एक भ्रम पैदा करने की कोशिश की गई लोगों के बीच में भी और कोर्ट पर भी इसका प्रभाव डालने की कोशिश की गई, ताकि जो इस समय उनके खिलाफ प्रक्रिया चल रही है उसको भटकाया जा सके, उसमें एक कंफ्यूजन क्रिएट किया जा सके। और जब देख रहे हैं कि पूरी तरीके से घिर चुके हैं, आरोप बेहद संगीन है और उनको पता है कि इसका अंत क्या होने वाला है, एक ऐसी अंधेरी सुरंग में प्रवेश कर चुके हैं जहां दूसरे छोर पर कोई प्रकाश की किरण दिखाई नहीं दे रही है। और विधानसभा में खड़े होकर के तो हम तो जी भगत सिंह की औलाद हैं, हम किसी से डरते नहीं हैं, हम तो जेल जाने से भी नहीं डरते हैं। और अभी तिहाड़ जेल के दरवाजे तक तो बात पहुंची भी नहीं है, अभी तो ईडी की कस्टडी में है। कुछ दस्तावेज जब्त किए गए हैं, कुछ डिवाइसेस इनके घर से जब्त किए गए हैं, सुपुर्दगी में लिए हैं एजेंसियों ने। किसी एक मोबाइल फोन का डाटा डाउनलोड किया गया है, कलेक्ट किया गया है, रिकॉल किया गया है। अभी 4 डिवाइस ऐसी हैं जो इनके यहाँ से बरामद तो कर ली हैं, लेकिन उनके इनिशियल्स और उनके पासवर्ड सर जी देने को तैयार नहीं। कह रहे हैं कि अभी मैं जरा अपनी लीगल टीम से बात कर लूं कि पासवर्ड मुझे देने भी हैं कि नहीं देने हैं। तो एजेंसी को कहना पड़ा अदालत के सामने कि अगर पासवर्ड उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं इन टाइम, तो फिर हम पासवर्ड तोड़ने का काम करेंगे, हमारे पास इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है, विकल्प नहीं है। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने जिस तरीके से चारों तरफ से अपने आप को घिरता हुआ देखते हुए अब ईडी पर ही गंभीर आरोप लगाने शुरू किए हैं और ईडी को ही वसूली रैकेट चलाने का आरोप लगा दिया है। इससे पता चलता है कि ये और निचले स्तर पर तो पहुंच ही गए हैं, पर इनकी बौखलाहट का स्तर कितना ऊपर चला गया है। अरविंद केजरीवाल के पास टाइम बहुत कम है। अभी 4 दिन की कस्टडी ईडी को और मिल गई है। एक तो इनकी कोशिश यही थी कि ईडी को और कस्टडी ना मिले, और संभवतः ईडी को इस बात का आभास था कि उनको कस्टडी मिल जाएगी, क्योंकि 14 दिन की कस्टडी की हकदार तो ईडी वैसे ही है। अभी ये 4 दिन और मिलाकर के, यानी 1 अप्रैल तक मिलाकर के, ये ईडी की कस्टडी में कुल मिलाकर के 10-11 दिन रहेंगे। उसके पास अभी भी और तीन दिन रहेंगे इनको कस्टडी में लेने के। लेकिन अगर कोर्ट नहीं भी देती है कस्टडी में और इनको तिहाड़ भेजने के आदेश जारी करती है, तो ऐसे में सीबीआई तैयार बैठी हुई है इनको अपनी कस्टडी में लेने के लिए, क्योंकि इस नई आबकारी नीति में पहला केस सीबीआई ने दर्ज किया था।
और 5 दिन बाद 22 अगस्त को जाकर के फिर ईडी ने भी केस दर्ज किया था। तो इस समय ये ईडी की कस्टडी में है, सीबीआई इनको कस्टडी में अभी लेगी। और अरविंद केजरीवाल भी, उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल भी, उनकी पार्टी के, उनकी सरकार के मंत्री और जितने भी जिम्मेदार पदाधिकारी हैं वो सब जान चुके हैं कि लंबा जाएंगे, चाहे जो बयानबाजी दे ले, चाहे ये भारतीय जनता पार्टी पर, ईडी पर, सीबीआई पर, यहाँ तक के कोर्ट कचहरियों पर भी सवाल खड़े कर लें, पर बचाव नहीं है। इन्होंने क्या क्या नहीं कहा है जब इनको बृहस्पतिवार को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया। इन्होंने पूछा कि साहब अगर 100 करोड़ रुपया हमें रिश्वत का मिला है तो पैसे कहाँ हैं? फिर कहने लगे कि मुझे गिरफ्तार क्यों किया गया है? इनका कहना यह था कि साहब जो ईडी ने अब तक चार्ज शीट पेश की है वो करीब 25,000 पन्नों की है और सीबीआई ने जो चार्ज शीट पेश की है वो करीब 31,000 पेज की है और मेरा तो बस 4 जगह जिक्र है, यानी 4 लोगों ने अलग अलग जगह पर बस मेरे बारे में कुछ कहा है और उस आधार पर मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। मेरे खिलाफ सबूत कहाँ है? ये कोर्ट में खड़े होकर के कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल। और इनका क्या क्या कहना था आप सुनेंगे तो चौंक जाएंगे। कह रहे हैं कि ईडी की जब जांच शुरू हुई तब यह शराब घोटाला हुआ, उससे पहले तो कोई शराब घोटाला हुआ ही नहीं था जी। ये तो जांच एजेंसी ने जब मुकदमा दर्ज किया, जब जांच शुरू हुई, उसके बाद ये घोटाला जो है प्रकाश में आ रहा है और शुरू हो रहा है। और मकसद ये था इसका कि आम आदमी पार्टी को और मुझे खत्म करना है। और यहां से ईडी पर इन्होंने आरोप तराशी का काम शुरू किया। इन्होंने कहा कि ईडी लोगों को धमका रही है और वसूली का रैकेट चला रही है, एक स्मोक क्रिएट किया गया है।
शरद रेड्डी ने 55 करोड़ रुपया दिया है जी भारतीय जनता पार्टी को। वस्तु स्थिति क्या है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं। वस्तु स्थिति ये है कि कुल मिलाकर के ही शरद रेड्डी की जो अरविंदो फार्मा है उसने 52 करोड़ के बॉन्ड खरीदे हैं, कुल मिलाकर के 52 करोड़ के, और 2019 से लेकर के 2024 तक के बीच का इसका ये बॉन्ड खरीदी का पूरा सिलसिला है। इसमें से कुल मिलाकर के 39.5 करोड़ बीजेपी को मिले हैं, 15 करोड़ भारत राष्ट्र समिति यानी केसीआर की पार्टी को मिले हैं। उसका जिक्र नहीं कर रहे हैं अरविंद केजरीवाल, भूले से भी इसका जिक्र नहीं कर रहे कि केसीआर की पार्टी को भी शरद रेड्डी की पार्टी की फार्मा अरविंदो फार्मा ने 15 करोड़ दिए और 2.5 करोड़ टीडीपी को भी मिले हैं, चंद्रबाबू नायडू की पार्टी को, उसका भी जिक्र नहीं कर रहे। ये केवल भारतीय जनता पार्टी का जिक्र कर रहे हैं। तो बहुत शातिर तरीके से इस पूरे मामले को ये कोर्ट के सामने लेकर के आए और पब्लिक डोमेन में लेकर के आए, ताकि चीजों को आपस में कोरिलेट करके किसी तरीके से भ्रम की स्थिति पैदा की जाए। और चूंकि घिर गए हैं, जमानत का कोई दूर दूर तक इनको संभावना दिखाई नहीं दे रही है, तो कोर्ट को भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं और वहां से कोई रास्ता निकल आए राहत का, इसकी कुल मिलाकर के ये कोशिश कर रहे हैं। ईडी एक्सटॉर्शन रैकेट चला रही है, ये आरोप लगाना, इससे ज्यादा गैर जिम्मेदाराना बयान किसी भी सार्वजनिक जीवन में होने वाले व्यक्ति की तरफ से हो नहीं सकता कि वो अपनी जांच एजेंसियों पर भी इस तरह के बहुत ही गैर जिम्मेदार आरोप लगाए। ईडी हो, सीबीआई हो, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो, एनआईए हो, जितनी एजेंसियां हैं, जितने प्रोफेशनल तरीके से बिना किसी प्रेशर के काम कर रही हैं और जितना बेहतरीन काम कर रही हैं, उन पर इस तरह के आरोप लगा करके उनकी छवि को नेस्तनाबूद करने का एक बहुत बड़ा पाखंड और काम एक चुना हुआ मुख्यमंत्री कर रहा है, जिस पर खुद भ्रष्टाचार के बेहद गंभीर आरोप हैं और जो ऑलरेडी गिरफ्तार किया जा चुका है, जिसकी विश्वसनीयता इस समय शून्य है। मैं आगे बढ़ने से पहले एक आपको घटना बता रहा हूं। इन्होंने दिल्ली के अलग अलग हिस्सों में कुछ मैं केजरीवाल हूं करके एक पूरा लबादा पहना करके कुछ कार्यकर्ताओं को पंपलेट बांटने का काम शुरू कर रखा है। उसके कुछ वीडियो जो हैं वो सोशल मीडिया पर आ गए हैं और उन वीडियो में आप देखिए, आपको हैरानगी होगी, कोई उनके पंपलेट पकड़ने को भी तैयार नहीं है हाथ में। वो बार बार लोगों को पंपलेट देने की कोशिश कर रहे हैं और लोग दाएं बाएं से निकल रहे हैं, ये देख करके कि मैं केजरीवाल हूं का लबादा ये पहने हुए हैं, इसलिए लोग इनके पास से भी नहीं गुजरना चाहते, निकल करके एक दूसरे तरफ जा रहे हैं। अरविंद केजरीवाल के लिए इससे बड़ा झटका और आघात कोई हो नहीं सकता है। जिस दिल्ली की जनता पर ये कूद रहे थे कि साहब अगर मुझे गिरफ्तार किया गया तो दिल्ली की सड़क जो है लोगों से भर जाएंगी, लोग दिल्ली की सड़कों पर उतर पड़ेंगे, देश भर में लोग सड़कों पर उतर पड़ेंगे। आतिशी और सौरभ भारद्वाज कह रहे थे कि अरविंद जी इतने लोकप्रिय हैं, इतने लोकप्रिय हैं कि देश उनकी गिरफ्तारी को बर्दाश्त नहीं करेगा। क्या हुआ? किसी की सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, सब अपने कामकाज में लगे हुए हैं। लोग अब इनकी तरफ देखना भी नहीं चाहते हैं। और जिस तरह के निचले स्तर पर उतर आए हैं, ईडी पर जिस तरीके के आरोप इन्होंने लगाने शुरू किए हैं, इससे पता चलता है कि क्या कहां पहुंच गए, कहां पहुंच गए, पतन कितना हो गया है। ईडी ने कहा था अपने आरोप पत्र में कि साहब मनीष सिसोदिया की मौजूदगी में ये लिकर पॉलिसी जो है वो तय हुई थी और कुछ अधिकारी, कुछ दूसरे लोग आपस में बातचीत कर रहे थे इसके जो ये रिश्वत मिलने वाली थी या कमीशन मिलने वाला था। तो इन्होंने पता है क्या कहा है कोर्ट में कि जी सिसोदिया की मौजूदगी में दस्तावेज पेश किए गए, मेरे यहाँ तो बहुत सारे एमएलए आते हैं जाते हैं, आपस में खुसुर पुसुर भी करते हैं, मुझे क्या पता कौन क्या बोल रहा है, मेरे से इसका क्या लेना देना है। फिर जो गवाह बने हैं, 4-5 गवाह अब तक बन चुके हैं, उनमें से एक का नाम लेकर के कह रहे हैं कि उन्होंने 8 बार बयान दिए, 9 बार बयान दिए, 8 बार में तो मेरा नाम ही नहीं था, 9वीं बार जब मेरा नाम लिया तो उनको साहब जमानत दे दी गई।
यानी ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे ईडी जो है वो जैसे भारतीय जनता पार्टी के ही इशारे पर काम कर रही हो, या कुछ लोगों को जैसे तोड़ा गया हो, उन पर प्रेशर बनाया गया हो, उसने मेरा नाम लिया इसलिए उसको जमानत पर छोड़ दिया गया, उसको फिर सरकारी गवाह बना। तो सरकारी गवाह कैसे बनाए जाते हैं? ऐसे ही बनाए जाते हैं। उनको कुछ रिबेट दी जाती है, कुछ राहत मिलती है उनको केस में, कड़ी सजा से वो बच जाते हैं, इसलिए वो सरकारी गवाह बन जाते हैं। ये क्या अनूठा केस है इस मामले में? देश में अब तक यही सब होता आ रहा है। एजेंसियां, जांच एजेंसियां ऐसे ही काम करती है, कोर्ट भी इन चीजों को स्वीकार करती है। यानी जो गवाह बनता है उसको कोर्ट भी एक्सेप्ट करती है। ऐसी ऐसी बातें कह करके इन्होंने, और बात कहने से पहले एक माहौल बनाया मीडिया के जरिए कि आज तो जैसे अरविंद केजरीवाल पूरे केस को ही पलट देंगे, लेकिन जो मैंने कहा था कि खोदा पहाड़ और निकली चुइयां वाला मामला है, वही अरविंद केजरीवाल का मामला भी निकला। ईडी ने क्या क्या कहा है आज कोर्ट में, ये देखना सुनना बहुत दिलचस्प है। बातचीत लंबी हो रही है लेकिन संक्षेप में बताने की कोशिश करता हूं। ईडी ने यह कहा कि साहब हमने अब तक इनका एक मोबाइल से डाटा निकाला है, 4 डिवाइस से अभी निकाला जाना बाकी है। ये पासवर्ड नहीं दे रहे हैं, पासवर्ड हमें तोड़ने के लिए बाध्य किया जा रहा है। और ईडी ने यह भी कहा कि ये मुख्यमंत्री हैं इसलिए गिरफ्तारी नहीं हुई है, हमारे पास तो ठोस साक्ष्य हैं इस शराब घोटाले के और मनी ट्रेल के भी। और ये भी ईडी ने कहा अदालत के सामने कि भारतीय जनता पार्टी को कौन इलेक्ट्रो बॉन्ड दे रहा है, कौन चंदा दे रहा है, इस केस से उसका कोई लेना देना नहीं है, जैसा ये कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरे एजेंसी ने यह भी कहा कि ये कोई सामान्य व्यक्ति तो है नहीं, बहुत बड़े बड़े वकील इन्होंने खड़े कर रखे हैं सुनवाई के लिए भी और अपनी पैरवी के लिए, बचाव के लिए भी। और जो रिश्वत ली गई है साउथ के ग्रुप से, वो गोवा में खर्च की गई है, इसकी स्पष्ट कट श्रृंखला है। हवाला के जरिए पैसा पहुंचाया गया है और हमारे पास बाकायदा इसके दस्तावेज हैं। और ये बयान देकर के कंफ्यूजन क्रिएट करने की बस कोशिश कर रहे हैं।
और ये पूछ रहे हैं कि जी पिछले 2 साल से ये केस चल रहा है, मुझे तो किसी अदालत ने अब तक सजा नहीं दी। तो एजेंसी ने कहा कि अभी तो जांच चल रही है, अभी सजा की बात कहां से आ गई, अभी तो जांच चल रही है, अभी ट्रायल भी शुरू नहीं हुआ है भाई। आपकी कौन सी अदालत में सुनवाई हुई है जो आपको इस 2 साल की जांच में सजा भी हो जाती? मतलब बहुत ही बचकानी किस्म की बातें जो हैं अरविंद केजरीवाल ने अपने और मुझे कई बार लगता है कि बौखला गए हैं, डर भी गए हैं, क्योंकि एलजी के जो बयान आए हैं कि जेल से सरकार नहीं चल रही, आप निश्चिंत रहिए, तो इन पर एक प्रेशर आ गया है कि मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना ही पड़ेगा। तो ईडी ने 7 दिन की रिमांड मांगी थी इनकी, 4 दिन की मिल गई है। और एसवी राजू जो एएसजी हैं और जो ईडी की तरफ से पेश हुए हैं, उन्होंने कोर्ट को साफ साफ कहा है कि ये पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहे हैं, गोलमोल जवाब दे रहे हैं और जानबूझ करके डेलिबरेटली सहयोग नहीं कर रहे हैं। और ऐसा लगता है कि अब तो इनके परिवार को, यानी सुनीता केजरीवाल को भी एहसास हो गया है कि कोई बचाव नहीं है, कोई बचाव की सूरत नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, कोई विकल्प भी नहीं है। राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंची थी अपने पति से मिलने के लिए और जब निकल रही थी तो मीडिया ने पूछा तो बड़े हताश निराश, उनकी बॉडी लैंग्वेज से पता लग रहा था, उनके चेहरे से पता लग रहा था कि किस कदर हताश निराश हैं। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि आपके सीएम के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जा रहा है, उनको सताया जा रहा है, उनको परेशान किया जा रहा है। अरे भाई, जब सैकड़ों करोड़ की रिश्वत लेंगे और जिसके बारे में अब एजेंसी के पास पुख्ता जानकारियां हैं और जो अदालत के सामने भी आ गई हैं। इस बार तो अरविंद केजरीवाल की जो गिरफ्तारी हुई है वो एक तरीके से अदालत के आदेश पर ही हुई है। अदालत ने, हाई कोर्ट ने यह पूछ लिया था ना कि गिरफ्तार क्यों नहीं कर रहे हैं, और हाई कोर्ट ने ही इनको अंतरिम जमानत या संरक्षण देने से साफ इनकार कर दिया था कि हम नहीं दे सकते। इसी के बाद तो ईडी के अधिकारी शीश महल पहुंच गए और वहां इनको हिरासत में लिया गया। तो अरविंद केजरीवाल चौतरफा घिर गए हैं और इसी का नतीजा है कि अब ईडी जैसी प्रोफेशनल एजेंसी को भी वसूली गैंग बता रहे हैं।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।